नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। कोरोना का संक्रमण लगातार देश में बढ़ता ही जा रहा है। ऐसे में कई लोग कोरोना की चपेट में लगातार आ रहे हैं। बात करें bihar की तो bihar के कई बड़े नेता कोरोना की चपेट में आ चुके हैं। और अब अगर झारखंड की तरफ देखा जाए तो झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन और उनकी धर्मपत्नी के साथ साथ उनके दोनों बच्चे corona positive पाए गए हैं। हालांकि हेमंत सोरेन का रिपोर्ट नेगेटिव आ चुका है, लेकिन उनकी धर्मपत्नी और उनके दोनों बच्चे corona positive हो चुके हैं। क्या कुछ अपडेट निकल कर आ रही है झारखंड से हेमंत सोरेन की फैमिली को लेकर और क्या कुछ उनकी स्थिति है, उनका उनका जो स्वास्थ्य है वो कैसा है, आइए इसकी पूरी अपडेट आपको बताते हैं। झारखंड के cm hemant soren के घर तक कोरोना पहुंच गया है। उनके घर पर पांच लोगों की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की रिपोर्ट नेगेटिव है। CM की पत्नी kalpana soren और दोनों बच्चे नितिल सोरेन और विश्वजीत सोरेन की रिपोर्ट पॉजिटिव आ चुकी है। मुख्यमंत्री आवास से तेरह लोगों का सैंपल जांच के लिए भेजा गया था। मुख्यमंत्री के प्रेस सलाहकार अभिषेक प्रसाद और वरीय आप्त सचिव सुनील कुमार श्रीवास्तव की रिपोर्ट भी नेगेटिव है। कई लोगों की रिपोर्ट आनी बाकी है। CM की पत्नी और दोनों बच्चों के अलावा उनकी साली की रिपोर्ट पॉजिटिव है। पांचवा संक्रमित CM आवास पर तैनात एक गार्ड बताया जा रहा है। सभी होम आइसोलेशन में हैं। बताया जाता है कि कोरोना का हल्का सिम्टम मिलने के बाद शुक्रवार को सीएम हाउस से तेरह लोगों का सैंपल लिया गया था। इसमें सीएम की पूरी फैमिली के अलावा उनके सलाहकार अभिषेक प्रसाद एवं गार्ड शामिल थे। सैंपल की जांच आरआईएमएस के माइक्रोबायोलॉजी डिपार्टमेंट के लैब में हुआ था। पांच लोगों में कोरोना की पुष्टि होने के बाद सीएम हाउस से बासठ और लोगों का सैंपल लिया गया है। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक संक्रमितों के संपर्क में आने वाले लोगों को एहतियात कोरोना टेस्ट के लिए सैंपल लिया गया है। इनकी रिपोर्ट का इंतजार किया जा रहा है। गौरतलब है कि स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता की रिपोर्ट टेस्ट भी पॉजिटिव आई है। उन्होंने ट्वीट कर इस बात की जानकारी दी है। उन्होंने उनसे संपर्क में आए लोगों से कोरोना जांच जरूर कराने का सलाह दिया है। इससे पहले स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह के साथ भी कुछ विभागों के सचिव को भी पॉजिटिव हुए थे। तबीयत खराब होने के बाद काफी संख्या में अधिकारी आइसोलेशन में चले गए हैं। स्वास्थ्य विभाग के दो संयुक्त सचिव समेत लगभग आधा दर्जन कर्मचारी पॉजिटिव आ चुके हैं। बता दें कि जहां एक तरफ bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के सरकारी आवास से उनके कई कर्मचारी, अधिकारी और वहां पर काम करने वाले मजदूरों की रिपोर्ट भी बीते दिनों पॉजिटिव आई थी, तो वहीं दूसरी तरफ अब झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की धर्मपत्नी यानी kalpana soren और उनके दोनों बच्चे, उन सभी की रिपोर्ट पॉजिटिव आ चुकी है। साथ ही साथ झारखंड के मुख्यमंत्री के सरकारी आवास से भी कई लोगों का सैंपल लिया गया है, जिनमें कई लोगों की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। सभी होम आइसोलेशन में है। और इसी के साथ साथ आपको यह भी बता दें कि पंजाब के मुख्यमंत्री चन्नी की फैमिली भी corona positive हो चुकी है। बस पंजाब के मुख्यमंत्री की रिपोर्ट नेगेटिव आई है, साथ ही साथ उनकी धर्मपत्नी और उनकी बहू की रिपोर्ट पॉजिटिव आ चुकी है। सभी के सभी होम आइसोलेशन में हैं। उनके बेटे भी पॉजिटिव हो चुके हैं। लगातार ये जो संक्रमण है वो बढ़ता ही चला जा रहा है और अब लोगों को और भी ज्यादा सतर्क रहने की जरूरत है। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। अन्य कई अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहे News4Nation में। नमस्कार।